नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel JEN Academy पर। जल्दी से बेटा लाइव जुड़ जाएं, क्लास का टाइम हो गया है, आगे के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अपन 3 phase induction motor के क्वेश्चन देख रहे थे और उसमें बेटा मैं वन लीनियर और आपके काफ़ी न्यूमेरिकल ले रखा हूँ यहाँ आपके 3 phase induction motor में, और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस है। तो जल्दी से बेटा लाइव जुड़ जाएं और अपन सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो देखते हैं यहाँ पर कितने बच्चे लाइव आ चुके हैं। तो बेटा जल्दी से शेयर जरूर करते रहें साथ साथ में, जो बच्चे आ चुके हैं वो शेयर कर दें। Suresh Kumar Yadav good evening sir, बिल्कुल बेटा good evening. Kuldeep Prajapat good evening. Okay Ramrai Meena, बड़े दिनों के बाद दिखाई दे रहे हो रामराय मीणा, कहाँ गायब थे तुम? राइट आठ बजे क्लास होती है यार, कहाँ गायब हो गए थे? <clears throat> तो जल्दी से बेटा शेयर कर दें, फिर अपन क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। और हाँ मेरे को ये बताओ, कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है आपको? कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है तो बेटा वो क्वेश्चन नंबर लिख के सेंड कर दे मेरे को यहाँ पर, ठीक है। हमारे पास डाटा है, टेक्निकल टीम उस क्वेश्चन को लगा देगी आपके यहाँ पर, अपन उसका सॉल्यूशन देख लेंगे। अगर किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो बता सकता है। Okay Shankar Gujar good evening sir, बिल्कुल बेटा गुड इवनिंग। जल्दी शेयर करते हैं और क्वेश्चन अपन स्टार्ट करते हैं। देखिए बेटा प्रोसेसिंग वही रहेगी आपकी, आपको आंसर देना है, क्वेश्चन आपके यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई देगा। जल्दी से टेक्निकल टीम से रिक्वेस्ट है कि क्वेश्चन को दिखाए, क्वेश्चन को लगाएं और फिर बच्चे यहाँ जल्दी से आंसर करें और ज़्यादा शेयर जरूर करते रहें बेटा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करें, ओके, क्योंकि काफ़ी अच्छा मौसम हो रखा है, सभी में बारिश हो रही है, सावन का महीना चल रहा है, तो बेटा क्लास को भी इंजॉय करें साथ साथ में। तो देखें पहला क्वेश्चन 74 नंबर क्वेश्चन बेटा देखो, एक से तिहत्तर नंबर क्वेश्चन अपन ने कल तक देख लिए। अपना 100 क्वेश्चन का टारगेट है induction motor का लेने का, और induction motor में 100 क्वेश्चन बेटा अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन लिए हैं, जिसमें आपकी induction motor एक दो बार पलट दें, मतलब एक दो बार आपको क्या कर दे मैं बता पाऊं बेटा, ठीक है ना। तो जल्दी से क्वेश्चन देखो बेटा क्या कह रहा है कि एक पॉलीफेज, मतलब पॉलीफेज का मतलब याद रखना कि आपकी क्या कह रहा है 3 phase induction motor है। पॉलीफेज का मतलब एक पॉलीफेज induction motor में आमतौर पर होती है, आमतौर पर क्या होती है polyphase, three phase induction motor आमतौर पर क्या होती है बताना है। ऑप्शन में देखो क्या कह रहा है, ऑप्शन में क्या पूछ रहा है ये, केवल स्लिप्ड फेज व्यवस्था से शुरू, ओनली स्लिप्ड फेज से व्यवस्था से शुरू होती है पॉलीफेज। स्लिप्ड फेज मतलब फेज को तोड़ना, तो फेज को तोड़ना किसमें करते हैं, सिंगल फेज induction motor में करते हैं कि आपका 180 पर वाइंडिंग की जाती है, 90 90 की वाइंडिंग करने के लिए, 90 डिग्री पर वाइंडिंग करने के लिए स्टार्टिंग वाइंडिंग करते हैं, वो पॉलीफेज, वो आपके सिंगल फेज में चला गया। तो ये एक पॉलीफेज का बात कर रहा है, 3 phase induction motor होती है इसका मतलब। अरे यहाँ पर क्या कह रहा है, स्लो स्टार्टिंग, स्लो स्टार्टिंग होती है 3 phase induction motor में, सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होती है या सेल्फ स्टार्टिंग होती है। 3 phase induction motor क्या होती है आपको बताना है, जल्दी से कमेंट करें बेटा क्या आंसर होने वाला है। बहुत बार मैंने क्वेश्चन को बताया 3 phase induction motor के बारे में, तो जल्दी से बेटा बताएं कि कितने बच्चे यहाँ पर कमेंट कर चुके हैं। और मैं कुछ क्वेश्चंस बेटा इसके रिलेटेड मैं एक क्वेश्चन लिखूंगा, आपको उसका आंसर देना है। Okay self start, self start D, okay Suresh Kumar Maurya, okay 73 वाला क्वेश्चन बता दीजिए।
पावर का फॉर्मूला, ओके बेटा बिल्कुल, नेक्स्ट लास्ट में अपन उसको क्वेश्चन को डिस्कस जरूर करेंगे, 74 को, आ, 73 को, ठीक है ना। ओके दिनेश कुमार बुका 74 का डी। अब एक चीज और, ज्यादा ज्यादा शेयर जरूर करते हैं बेटा, साथ साथ में लाइक करें। अब बेटा आपको एक चीज याद रखनी है, देखो अगर आपके पास आ जाए 3 phase induction motor, ये बेटा याद रखना आप यार, 3 phase induction motor आ जाए, क्या आ जाए, 3 phase induction motor आ जाए पहला। दूसरी आ जाए आपके पास सिंगल फेज induction motor आ जाए, induction motor विजुअलाइज हो रहा होगा ना सारों को। तीसरा अपने पास आ जाए Synchronous motor आ जाए। तो बेटा अगर आपको देखना याद रखना है कि आपकी अगर 3 phase induction motor आती है तो सेल्फ स्टार्ट होती है, ये याद रखना बेटा, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, ये होती है सेल्फ स्टार्ट। 3 फेज क्या होती है आपकी, self start. Single phase induction motor non self start, ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। और Synchronous motor की बात करें तो ये भी आपकी सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। आपको याद रखना है बेटा, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ चुका है कि कौन सी मोटर सेल्फ स्टार्ट नहीं होती या होती है, तो इन बातों को याद में रखना है, नहीं होती। ये एसी की 3 मोटरें हैं, एसी सप्लाई की तीनों में से बेटा एक 3 phase induction motor जो सेल्फ स्टार्ट होती है, इसके अलावा ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे बेटा, इस चीज का स्क्रीनशॉट जरूर ले लें आप और इन चीजों को याद रखना है आपको, ठीक है ना, दिमाग में उतार लें आप। आगे चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें बेटा। बिल्कुल सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है, 3 phase induction motor आपकी सेल्फ स्टार्ट होती है और सिंगल फेज नहीं होती है और सिंक्रोनस भी नहीं होती है। ओके, आगे अपन <clears throat> देखें नेक्स्ट क्वेश्चन 74 नंबर क्वेश्चन देखो बेटा, एक द्विपिंजरी प्रेरण मोटर होती है, एक 75 नंबर क्वेश्चन सॉरी बेटा, एक द्विपिंजरी प्रेरण मोटर होता है। द्विपिंजरी प्रेरण मोटर मतलब कि आपका double cage squirrel cage induction motor की बात कर रहा है, किसकी, double cage squirrel cage induction motor की बात कर रहा है। पूरी डिटेल से देखेंगे मोटर को, पूरी मोटर को स्टार्ट करके देख लेंगे कि मोटर बनती कैसे, मोटर से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है आपका double cage squirrel cage motor से, ठीक है ना। क्वेश्चन अच्छा दे दिया डबल केज का, दोबारा देखो बेटा क्या कह रहा है, double cage squirrel cage induction motor की बात कर रहा है बेटा, किसकी बात कर रहा है, double cage squirrel cage induction motor की बात कर रहा है। Double cage squirrel cage induction motor में होता है क्या, पहले तो बेटा देखो कमेंट बताओ इसका आंसर क्या है। स्टार्टर में दो श्रेणी वाइंडिंग होती है, किस रोटर में होती है, किसमें होती है, 70 का डी, कुलदीप प्रजापत बोल रहे हैं डी, ओके। आशीष बोल रहे हैं 75 का डी, ओके। और कौन है ये, महेंद्र, महेंद्र सैनी 75 का डी, ओके। आशीष गहलोत 75 का डी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ज्यादा शेयर जरूर करते हैं बेटा साथ साथ में। अब मेरी बात सुनना, डबल के स्क्वायर के induction motor को प्रॉपरली खोल के दिखाता हूं, बात सुनना।
आपका स्टेटर जो होता है, कौन सा स्टेटर, वो तो बेटा आपका थ्री फेज, जो अपने 3 phase induction motor में बेटा जो स्लिप रिंग में ले रहे थे, स्लिप रिंग में ले रहे थे और स्क्वायर केज में ले रहे थे, वो ही आपका स्टेटर होता है। रोटर में फर्क करते हैं अपन, रोटर में फर्क करते हैं। रोटर में क्या फर्क होता है सुनना, डबल केज में क्या होगा, जो आपका रोटर होता है, जो आपका रोटर होता है, ये बेटा मैंने माना रोटर है, ये क्या है, रोटर है। इसमें दो केज बनाए जाते हैं, कैसे, एक केज यहां पर बनाया जाता है, एक इसके नीचे केज बनाया जाता है। इस प्रकार के दो केज बनाए जाते हैं, किसमें, डबल केज में। ओके, ये दो दो केज होंगे, दो केज मतलब बेटा दो पिंजरे बनाएंगे, ये लो ऐसे दिल से बने होते हैं बेटा दो पिंजरे, ये एक पिंजरा नीचे, एक ऊपर होता है एक नीचे होता है, ठीक है ना। इसको बना लेना बेटा, मेरे ऐसी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है। ये आपका एक कोई रोटर है, डबल केज का है। डबल केज में वाइंडिंग करना सीख लेना बेटा, कुछ नहीं करना। मोटर स्टार्ट कैसे होती है, डबल केज क्यों बनाई, क्योंकि आपकी स्क्वायर केज induction motor बहुत अच्छी मोटर है, स्टार्टिंग टॉर्क कम होता है, इसीलिए डबल केज बनाना पड़ा। डबल केज में क्या होता है, दो पिंजरे होते हैं, एक तो ऊपर वाला और एक होता है नीचे वाला पिंजरा। ऊपर वाले को अपर केज, नीचे वाले को इनर केज कहते हैं। क्या कहते हैं, ऊपर वाले को अपर केज, नीचे वाले को इनर केज कहते हैं, ठीक है ना। तो अपर केज की बात करूं मैं, अपर केज मतलब ऊपर जो पिंजरा है, इस पे बेटा वाइंडिंग करेंगे। ऊपर जो पिंजरा होगा इस पे वाइंडिंग पता है कैसे करते हैं, इस पे करते हैं अपन हाई वाइंडिंग करके दिखाता हूं बेटा। देखो इसमें देखो वाइंडिंग करते हैं तो आपका एक तो इंडक्टर आता है और एक आपका रेजिस्टेंस आता है। मैं किसकी बात कर रहा हूं, अपर केज की, ऊपर वाले केज की, ठीक है ना, कि पहले जो वाइंडिंग करनी है, एक तो आपका वाइंडिंग करोगे तो रेजिस्टेंस आएगा और इंडक्टर के मान में बाधा इंडक्टिव रिएक्टेंस होती है, आप कहोगे यस सर। बेटा तो अपर केज है, अपर केज में रेजिस्टेंस का मान ज्यादा रखा जाता है, रिएक्टेंस का मान कम रखा जाता है। याद रखना अपर केज में जो वाइंडिंग करेंगे उसमें रेजिस्टेंस का मान तो ज्यादा रखा जाता है और रिएक्टेंस एक्स एल का मान कम रखा जाता है। ओके, अब सुनना, बना किसका होता है, ऊपर वाली वाइंडिंग किसकी बनी होती है, पित्तल की, ब्रास की। किसकी, ये जो बाइंडिंग की जाती है वो पित्तल की की जाती है, पित्तल हो गया। अब पित्तल की वाइंडिंग करेंगे, रेजिस्टेंस ज्यादा रखना है, रेजिस्टेंस ज्यादा रखना, अपने बेसिक इलेक्ट्रिकल में फॉर्मूला देखा है L upon A, R proportional L upon A के दो, या R proportional L upon A है, मतलब लंबाई बढ़ाओगे रेजिस्टेंस बढ़ेगा, क्रॉस सेक्शनल एरिया घटाओगे रेजिस्टेंस बढ़ेगा। तो अपन कह सकते हैं साहब पित्तल की वाइंडिंग बनाई अपर केज में, और बनाने कैसे है, पतले वायर, मतलब आपको एरिया कम रखना है तभी रेजिस्टेंस बढ़ सकता है, पतले वायर और अधिक टर्न की बनाई जाती है, अधिक टर्न की बनाई जाती है। ओके, ये था आपका अपर केज का मामला। अब इनर केज की बात कर लेते हैं। अब मैं बात कर लेता हूं बेटा किसकी, इनर केज की, और बाद में जोड़ते किसमें है वो भी बता दूंगा। इनर केज की बात करेंगे, इनर केज में वाइंडिंग करनी है तो एक इंडक्टर होगा, एक रेजिस्टेंस होगा। ये मैं बात कर रहा हूं इनर केज की, ये मैंने आउटर केज की बात की, अपर केज की बात की, ऐसा लिख दे आउटर केज, ठीक है ना। तो इनर केज की बात करें, आउटर केज की बात कर ली आपकी। इनर केज की मैं बात करूं, ये इसमें रेजिस्टेंस होगा और ये इसमें इंडक्टिव रिएक्टेंस होगी। इसमें इंडक्टिव रिएक्टेंस को ज्यादा रखा जाता है, रेजिस्टेंस को कम रखा जाता है। तो रेजिस्टेंस को कम करना है तो आपको क्रॉस एरिया को बढ़ाना पड़ेगा, लेंथ को कम करना पड़ेगा, तब जाके आपका रेजिस्टेंस कम होगा कि नहीं होगा आपको यस सर। मतलब ये जो वाइंडिंग की जाती है, पहले तो याद रखना कॉपर की की जाएगी। किसकी की जाएगी, कॉपर की। दूसरी बात, आपका एक्सएल की वैल्यू ज्यादा होती है, ज्यादा एक्सएल की वैल्यू रखनी है और रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या रखनी है, रेजिस्टेंस क्या रखना है लो, और एक्सएल क्या रखना है हाई। और वाइंडिंग किसकी आपकी, तो आप कहोगे सर कॉपर की है। ये बातें अगर आपको याद है तो आपने वाइंडिंग तो साफ कर दी। अब सबसे बड़ी बात आती है कि अपर केज की वाइंडिंग और इनर केज की वाइंडिंग जुड़ी किसमें होती है? बेटा समांतर में जुड़ी होती है। समांतर में क्यों जुड़ी होती है कि स्टार्टिंग में करंट जो आपकी है ना अपर केज से फ्लो हो जाए, और जो रनिंग करंट जब मोटर चल रही है तब आपके इनर केज से करंट फ्लो हो जाए। तो आप कहोगे सर करंट को कोई पता चल जाता है क्या पहले मेरे को ऊपर चलना है बाद में नीचे वाले में चलना है, कैसे चलती है? आपको मैंने बताया था कि मोटर जब स्टार्ट करते हैं ना, जब रोटर फ्रीक्वेंसी और स्टेटर, स्टेटर की फ्रीक्वेंसी सेम रहती है तो एक्सएल की वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाती है स्टार्टिंग के टाइम, क्योंकि 50 हर्ट्ज मिलता है रोटर को, है ना, और यहां पर आपकी कम होती है, तो आपकी करंट क्या करेगी, पहले यहां पर चलेगी। जैसे जैसे आपकी मोटर स्पीड पकड़ती है, स्लिप क्या होती है, घटती जाती है, घटती जाती है स्लिप, तो बेटा फ्रीक्वेंसी रोटर की कम होती जाती है। फिर कहती है यार यहाँ रेजिस्टेंस ज्यादा है, धारा कहती है रेजिस्टेंस यहाँ ज्यादा है, यहाँ कम है, अपने को तो यहाँ चलना है, फिर वो यहाँ चलने लग जाती है, इनर केज में चलने लग जाती है। दोनों कैसे जुड़ी होती है, दोनों समांतर में जुड़ी होती है, आपको ध्यान रखना है। दोनों आपके अपर केज की वाइंडिंग और इनर केज की वाइंडिंग समांतर में जुड़ी होती है, पैरेलल में जुड़ी होती है, ओके, याद रखना है। चलो बेटा ये आपकी क्या हो गई, कौन सी मोटर हो गई, double cage coil cage motor हो गई। इतना ही है, ज्यादा नहीं है इसमें, ठीक है ना। इससे फायदा क्या हो गया, अपर केज से रेजिस्टेंस ज्यादा हो गया, रेजिस्टेंस ज्यादा हो गया, Power factor अधिक हो गया, Power factor अधिक हो गया तो टोर्क ज्यादा हो गया, टोर्क ज्यादा हो गया, अपने को टोर्क ज्यादा करना था, इसीलिए तो मोटर को अपन क्या करें, double cage coil cage motor बना रहे हैं। हो गया, मोटर आपकी खत्म हो गई है। तो अब आप आंसर इसका राइट कर सकते हो, क्या इसका आंसर आने वाला है, कितने बच्चों ने इसका आंसर किया, देखते हैं एक बार के लिए। बेटा समझ में तो आ रहा है ना, प्रॉपरली तरीके से सारी चीजें खोल खोल के बता रहा हूं। Double cage coil cage induction motor यहां पूरी हो जाती है। कितनी बातें याद रखनी है, रोटर में दो खांचे बनाए जाते हैं, अपर केज और इनर केज। अपर केज में रेजिस्टेंस हाई रखते हैं, इंडक्टेंस लो रखते हैं।
ताकि स्टार्टिंग में करंट आपकी इसमें से निकल जाए। किसकी बनाई जाती है? पित्तल की। कैसे बनाई जाती है? पतले वायर तथा अधिक टन की बनाई जाती है। इसको इनर केज को आपकी रिएक्टेंस ज्यादा रखी जाती है, रेजिस्टेंस कम रखा जाता है। किसकी बनी होती है? कॉपर की। दोनों अलग अलग है, ध्यान रखना। रेजिस्टेंस कैसा है इसमें? लो। रिएक्टेंस कैसी है? हाई। रेजिस्टेंस लो है तो आपको कैसे बनानी पड़ेगी इसको? मोटे तार। कैसे? मोटे तार से बनानी पड़ेगी और कम टन की बनानी पड़ेगी। और लिख लेना बेटा इसमें। और दोनों को कैसे जोड़ते हैं? समांतर क्रम में जोड़ते हैं। टोरक आपका देखो स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस ज्यादा है, स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस ज्यादा है तो Power factor ज्यादा हो जाता है। Power factor का फॉर्मूला आर बटा जेड, रेजिस्टेंस बटा इंपीडेंस। आर बढ़ गया, Power factor बढ़ गया। टोरक क्या होता है? टी प्रोपोर्शनल कोस फाई, मतलब कोस फाई मतलब आपका Power factor बढ़ेगा, टोरक बढ़ेगा। तो आपका Power factor तो बढ़ गया, बढ़ गया तो आपका स्टार्टिंग <coughs> टोरक भी बढ़ गया। तो ये काम आती है आपकी double cage squirrel cage motor. I hope आपको समझ में आई होगी। समझ में आई तो बेटा थम्स अप का साइन जरूर सेंड करें। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। देखें बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बेटा आपको three double cage squirrel cage induction motor पढ़नी नहीं पड़ेगी, आप इतनी चीजें याद रख लें, एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, मेरी गारंटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, देखते हैं बेटा कितने बच्चे जवाब देते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। देखो एक न्यूमेरिकल है, डरना नहीं है। फॉर्मूले आपको बता रखा है मैंने, सब चीजें बता रखी है। ये अपना चल रहा है 76 नंबर क्वेश्चन। क्या कह रहा है? एक 3 phase induction motor 440 वोल्टेज ले रही है। जो डाटा दिया जाता है पहले वो डाटा आप नोट करोगे। जी सप्लाई वोल्टेज दे रहे हैं 440, एक सेकेंड, हाँ 440 वोल्टेज दे रहे हैं, हो गया। और क्या दे रहे हैं? 50 hertz frequency, frequency F equal कितनी? 50 हर्ट्ज। ओके, प्रेरण मोटर में आपकी स्लिप है, स्लिप क्या होती है बेटा? स्टेटर की स्पीड माइनस रोटर की स्पीड, इसका परसेंटेज निकाल लो, स्लिप निकल जाती है। ओके, स्लिप आपके पास 10%, हालांकि इतनी होती नहीं है, बहुत ज्यादा दे रखी है, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन में कुछ भी आ सकता है। तो रोटर ईएमएफ की आवृत्ति, मतलब रोटर ईएमएफ की आवृत्ति, रोटर दे दिया बेटा, कहने का मतलब रोटर फ्रीक्वेंसी निकालनी है। जल्दी से कमेंट करो बेटा क्या आंसर आने वाला है। कल भी ऐसा क्वेश्चन आपके पास था, सारे बच्चे आप बहुत कम जवाब दे रहे थे। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को जरूर शेयर जरूर करते रहें बेटा। जो बच्चे नए आए हैं वो लाइक जरूर करें यार, वीडियो अगर अच्छी लग रही है। रोजाना आपकी क्लास होती है 8 बजे, रोजाना यहाँ पर पहुंचे। पहले अपन क्वेश्चन कर रहे हैं 3 Phase induction motor के, अपन स्टार्ट करेंगे बेटा, आगे के और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पर डे क्लास चलती है यहाँ पर आपकी। ओके, तो जल्दी से आंसर दें बेटा क्या आ रहा है। आशीष कह रहे हैं 5 हर्ट्ज, ओके। महेंद्र सैनी बोल रहे हैं डी, <coughs> इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेटा। सर आपका आपका शिष्य, ओके विष्णु शर्मा। चलो बेटा देखते हैं कैसे होती है। आ रहा है ऑप्शन नहीं आ रहा। रोटर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है, रोटर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है supply frequency, supply frequency into slip. और स्लिप परसेंटेज में नहीं लेनी है, परसेंटेज को हटाओ तो आपको होगी दस बटा सौ, परसेंट हटा तो दस बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गई, स्लिप आ गई जीरो पॉइंट वन, कितनी आ गई जीरो पॉइंट वन आ गई ना। अब देखो बेटा ये आपको रोटर फ्रीक्वेंसी निकालनी है, सप्लाई फ्रीक्वेंसी कितनी है पचास इंटू स्लिप कितनी है जीरो पॉइंट वन, तो बेटा मल्टीप्लाई करो, फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई आपकी फाइव हर्ट्ज आ गई। क्या फाइव हर्ट्ज ऑप्शन में नहीं है क्या आपका? देखो एक बार फाइव हर्ट्ज नहीं है क्या? ओके मीनाक्षी चौधरी, ओके राम राम बिल्कुल सभी को। चलते हैं आगे, आगे देखें बेटा आपका फाइव हर्ट्ज ऑप्शन में नहीं है क्या? यहाँ टेक्निकल टीम चेक करें, ऑप्शन नहीं है क्या बेटा? इसमें आपका फाइव हर्ट्ज ऑप्शन में नहीं है। राइट आंसर होगा आपकी रोटर की फ्रीक्वेंसी फाइव हर्ट्ज होगी। तो आपको देखो इनमें से कोई नहीं, आपका डी आंसर करना है। क्या डी करना है? डी आंसर आपका राइट होगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुने और क्वेश्चन को करें बेटा। Three phase induction motor के क्वेश्चन बेटा हंड्रेड क्वेश्चन करवाऊंगा, इतने में बेटा मैं Three Phase induction motor को एक दो बार पलट दूंगा, ठीक है ना, मतलब एक दो बार आपकी रिवाइज हो जाएगी पूरी की पूरी मोटर। क्वेश्चन कर लो बेटा, पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये मेरी गारंटी है। आगे देखिए 77 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, Three Phase induction motor का स्टार्ट, स्टार्टर निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। आप सारे स्टार्टर याद कर लो कि स्टार्टर कितने हैं, चार स्टार्टर है यार। देखो कौन कौन से अपने को देखने हैं, Three phase induction motor starter. देखो बेटा कौन कौन से होते हैं, सब चीजें डिटेल से देखेंगे और ये क्वेश्चन मैंने पढ़ा भी रखा है। एक होता है डीओएल स्टार्टर, क्या होता है डीओएल स्टार्टर। दूसरा नाम याद रखना, दूसरा स्टार्टर का नाम होता है स्टार डेल्टा स्टार्टर, लिखते रहना बेटा आगे। तीसरा होता है आपका ऑटो ट्रांसफॉर्मर स्टार्टर, एक्समर का मतलब ट्रांसफॉर्मर स्टार्टर। चौथा आता है रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर। अब यहां से आपको एक बात याद रखनी है, अब यहां से आपको एक बात याद रखनी है बेटा, स्टार्टर आपके चार प्रकार के हो गए। पूरा क्वेश्चन भी देख लेते हैं स्टार्टर कितने प्रकार के हैं, ठीक है ना, कहां से क्वेश्चन हो सकता है आपके। ये तीन स्टार्टर है, ये तीन स्टार्टर आपको याद रखने हैं। ये तीन स्टार्टर किसके लिए होते हैं? ये होते हैं आपके स्क्वायरल केज किसके लिए? स्क्वायरल केज induction motor के लिए बने हैं। किसके लिए बने? स्क्वायरल केज के लिए बने हैं तीन, DOL, star delta starter, auto transformer. Last बच गया आपका कौन सा? ये वाला, कौन सा? रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर। ये होता है आपका slip ring induction motor start करने के लिए, Slip ring induction motor को स्टार्ट करने के लिए काम आता है, बाकी स्क्वायर केज को काम आ रहे हैं। अब यहां से एक क्वेश्चन और पूछ लेता है, यहां से आपका एक क्वेश्चन और पूछ लेता है, कौन सा? कि डीओएल स्टार्टर होता है कितने एचपी तक होता है बेटा? 5 एचपी तक की आगे अब अगर आपकी स्क्वायर केज induction motor है तो स्टार्ट करने के कौन आएगा? डीओएल स्टार्टर काम आएगा। स्टार डेल्टा स्टार्टर 20 एचपी तक काम करेगा। ऑटो ट्रांसफॉर्मर 20 एचपी से अप अगर आपकी कोई मोटर है वो स्टार्ट करेगा। अब आप कहोगे सर रोटर रेजिस्टेंस कितने एचपी तक करता है? भाई सारों को स्टार्ट करेगा जितनी तक आपकी Slip ring induction motor आपने बनाई है। ओके, और एक चीज और बता दूं, maximum slip ring induction motor बनाई जाती है आपकी 1000 वाट की, ठीक है ना। और इसको कहां, किसको? स्क्वायर केज को 100 की। ये बस आपको याद रखना है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बिल्कुल आगे। संजीव डी, अच्छा क्वेश्चन क्या था बेटा? क्वेश्चन तो पढ़ते हैं, क्वेश्चन तो पढ़ा ही नहीं, पहले समझा दिया। 3 phase induction motor स्टार्टर निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? आ, आ, सीधे ऑनलाइन स्टार्टर, सीधे ऑनलाइन स्टार्टर का मतलब होता है DOL starter, direct online starter पहला तो होता है। दूसरा स्टार डेल्टा स्टार्टर होता है, तीसरा स्लिप रिंग स्टार्टर बिल्कुल होता है, चौथा 3 पॉइंट स्टार्टर। बेटा 3 पॉइंट स्टार्टर बता दूं आपको, डीसी मोटर को स्टार्ट करने का स्टार्टर है। 3 पॉइंट स्टार्टर डीसी मोटर को स्टार्ट करने स्टार्टर, राइट ऑप्शन आपका डी होगा। बिल्कुल सही बच्चों ने आंसर दिया है, जिन बच्चों ने आंसर दिया है बिल्कुल राइट है बेटा। इसी प्रकार से जवाब देते रहो यार, मजा आता रहता है। आप ज्यादा शेयर जरूर किया करो, कम से कम 50-60 जब लाइव चलते हैं ना बेटा तो यहां पर खून खोलने लग जाता है, ठीक है ना। तो जल्दी शेयर जरूर किया करो। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। बेटा समझ में आ रहा है तो थम्स अप का साइन जरूर सेंड करें, ये बातें आपको याद रखनी है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आगे देखें, आगे देखें बेटा। लाइव और लाइक में बहुत डिफरेंस आ रहा है यार, आप ज्यादा ज्यादा लाइक जरूर करो और शेयर जरूर करते रहें साथ साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपका क्या कह रहा है, 78 नंबर क्वेश्चन, ध्यान से सुनो। 6 ध्रुवीय मतलब 6 पोल एसी मशीन के लिए कुल इलेक्ट्रिक डिग्री कितनी होती है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपका। इलेक्ट्रिक डिग्री निकालना मतलब वाइंडिंग का क्वेश्चन है। अगर आपने वाइंडिंग नहीं पढ़ी है बेटा, मैंने वाइंडिंग का चैप्टर पढ़ा चुका हूं मैं, आप JEN Academy की प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहां पर आप देखोगे सेकंड सेशन लिखा हुआ है। सेकंड सेशन में बेटा 4 नंबर जो मैंने वाइंडिंग के टॉपिक ले रखा है, ये आपके 12 वीडियो है, आप जरूर देखें उसको, क्योंकि बेटा वाइंडिंग आपने पढ़ ली तो मशीन आपके हाथ में है, ठीक है ना, कैसे घूमती है आपको पता चल जाएगा। चलो कोई ना, अपन देखते हैं इलेक्ट्रिकल डिग्री क्या निकालनी है अपने को।
इलेक्ट्रिकल डिग्री निकालनी है, किसी भी मोटर की इलेक्ट्रिकल डिग्री निकालनी हो, जरूरी नहीं है 3 phase induction motor की, सिंगल फेज की पूछे तो ही फॉर्मूला सेम रहेगा। इलेक्ट्रिकल डिग्री निकालनी है, फॉर्मूले बहुत सारे हैं। आपका ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, इलेक्ट्रिकल डिग्री का फॉर्मूला होता है, तो वहां पर ऑप्शन था बेटा 180 इंटू पोल, आप इससे भी निकाल सकते हो, पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला बेटा बताऊं आपको, 360 degree into pair pole. Pair pole का मतलब होता है जोड़ा लेना है, एन और एस, एक पोल एक पेयर हो गया, ओके। और पोल का मतलब क्या होगा आपका, एक पोल, ओके। तीसरा और फॉर्मूला क्या होता है, Mechanical degree, mechanical degree into pair pole. ये बेटा आपको तीन फॉर्मूले हैं यार, ये तीन फॉर्मूले आप याद रखो, आप निकाल दो, इलेक्ट्रिकल डिग्री निकाल सकते हो। और ज्यादा अगर क्वेश्चन करो ना, कभी गलती मत कर दियो, ऊपर वाला फॉर्मूला यूज करियो, निकाल तो मैं तीनों से दूंगा बेटा, सेम ही आंसर आएगा। ऊपर वाला क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अपने दिमाग में पता है क्या चलता है, अपने को पूछा उसने इलेक्ट्रिकल डिग्री, क्या पूछा, इलेक्ट्रिकल डिग्री पूछा है, ये लो बेटा इलेक्ट्रिकल डिग्री, फॉर्मूला होता है 180 इंटू पोल, पोल कितने हैं 6, निकाल दो, 1000 कितना आएगा, 1080 समथिंग आएगा ना, 1080 आ गया। आप इस फॉर्मूले को यूज करोगे तो भी निकल जाएगा। आप कह रहे हो नहीं सर हम 360 वाला करते हैं, 360 वाले में बेटा कई बच्चे गलती कर देते हैं, 360 बेटा, क्योंकि एग्जाम टाइम में दिमाग ऐसा रहता है, 360 को बेटा आप कर दोगे कहीं 6 पोल दे रखे हैं, 6 से मल्टीप्लाई मत कर देना, पेयर कितने बन रहे हैं 6 पोल के, तो आप कहोगे 3 पेयर बन रहे हैं, तो इसको 3 से मल्टीप्लाई करो बेटा, यही कितना आएगा आपका 1080 आएगा। मैकेनिकल डिग्री का मतलब कितना होता है, 360 होता है। कई बार एग्जाम में पूछ चुका है कि मैकेनिकल डिग्री कितनी होती है मोटर में, तो 360 होती है, ओके। तो यहां तक आज चलते हैं आगे। यह था आपका इलेक्ट्रिकल डिग्री। यहां पर कितने बच्चों ने आंसर दिया है, दिनेश कुमार 78 का ए बिल्कुल, राजेश कुमार शर्मा 78 का ए बिल्कुल बेटा, महेंद्र कुमार ए ओके, सचिन शर्मा बिल्कुल ए। इसके अलावा और बेटा कमेंट बहुत कम आ रहे हैं। नेक्स्ट बिल्कुल सारों को समझ में आ रहा है, सुरेश कुमार मौर्य ओके, महेंद्र सैनी ओके बिल्कुल, राजेश कुमार शर्मा ओके बिल्कुल बिल्कुल बेटा 70 का ऑप्शन, और आशीष गहलोत अच्छा बहुत पहले ऑप्शन दे दिया आपने तो। और देखते हैं टेक्निकल टीम थोड़ा ऊपर करें इसको दिखाई दे, ओके बिल्कुल बिल्कुल बेटा 78 का आशीष गहलोत, संजीव कुमार डी, अच्छा पिछले क्वेश्चन का था क्या ये। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, बहुत हो गया इस पे ना, वैसे फॉर्मूले याद रखना यार, आपको डायरेक्ट अगर पूछे तो आपके क्वेश्चन होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगर ये क्वेश्चन आपको लेने हैं कि ये क्वेश्चन आपको पीडीएफ में मिले तो हमारे TELEGRAM GROUP को जरूर ज्वाइन कर लें बेटा, हमारे TELEGRAM GROUP को जरूर ज्वाइन कर लें। आपको देखो कमेंट सेक्शन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा नीली सी पट्टी है ना, तो उसको ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ज्वाइन फॉर पीडीएफ आपको मिल जाएगी यहां से। तो देखते हैं 79 क्वेश्चन, 79 नंबर देखें बेटा, 79 नंबर क्वेश्चन जल्दी से आंसर करो बेटा, पहले कौन जवाब देता है इसका, देखो क्या कह रहा है, बहुफेजी है, मतलब क्या कह रहा है, 3 phase induction motor, बहुफेज थ्री फेज होता है बेटा, थ्री फेज ज्यादा तो कोई फेज है ही नहीं। बहुफेज या थ्री फेज प्रेरण मोटर में जिसमें स्टार डेल्टा स्टार्टर लगाया गया है, मतलब कौन सा स्टार्टर लगाया गया, आप पहले लिख दो बेटा, स्टार डेल्टा लगाया गया है। ओके, डेल्टा स्टार्टर लगाया गया है। प्रत्येक कुंडल में छोर पर वोल्टेज होती है, कितनी वोल्टेज होती है आपको देखना है। चलो बेटा देखो कैसे कैसे निकालेंगे, आपने पहले कमेंट कर दिया होगा, आता होगा बेटा, लाइन वोल्टेज का रूट थ्री मिलेगा। ओके, तो चलो देखते हैं, बिल्कुल रूट थ्री मिलेगा। अरे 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 अरे, कुलदीप प्रजापति कह रहे हैं ए, कुलदीप प्रजापति कह रहे हैं ए, अच्छा सचिन शर्मा कह रहे हैं ए, ओके, महावीर कुमार बोल रहे हैं ए, और महेंद्र सैनी बोल रहे हैं सी, और इसके अलावा और बेटा, और अभी अभी समझाएंगे आपको, समझाएंगे अच्छी तरह से समझाऊंगा बेटा। देखो आपका स्टार डेल्टा स्टार्टर है, सुनो बेटा, इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको बेसिक इलेक्ट्रिकल पे लेके चलना पड़ेगा, तभी जाके क्वेश्चन समझ में आएगा। आप तो बेटा दिमाग से निकालो कि मोटर का स्टार डेल्टा स्टार्टर है क्या, आप तो यूं सोचो कि स्टार कनेक्शन, हमारे पास क्या कनेक्शन है, स्टार है जी, स्टार कनेक्शन है। स्टार कनेक्शन में बेटा एक प्रॉपर्टी होती है कि आपकी लाइन करंट फेज करंट के बराबर होती है। स्टार कनेक्शन की प्रॉपर्टी मानो बेटा, ये कुछ भी मानो आप, लाइन करंट क्या होती है, फेज करंट के बराबर होती है। पर स्टार कनेक्शन में जो लाइन वोल्टेज होती है वो रूट तीन गुना होती है फेज वोल्टेज के बराबर। ओके, इसी प्रकार अगर अपन डेल्टा की बात कर लेता हूं बेटा, डेल्टा में क्या होता है, अभी स्टार डेल्टा स्टार्टर नहीं है, आप एक बार छोड़ दो बेटा, आप यूं सोचो स्टार में ये चीज होती है और डेल्टा में क्या होता है, डेल्टा में बेटा लाइन वोल्टेज होती है आपकी फेज वोल्टेज। अभी ये क्वेश्चन ध्यान रखना, अभी एक पावर का क्वेश्चन था, अगर सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन कल वाला बेटा मैंने करवाया नहीं ना, मैंने बोला था कि आप उसका ऑफलाइन मेरे को कमेंट करोगे, किसी बच्चे ने कमेंट नहीं किया, किया करो यार पता तो चले। तो वो क्वेश्चन मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा, सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन। तो बेटा उसके लिए भी ये चीजें जरूरी है, ये याद कर लेना, ठीक है ना। डेल्टा में क्या होगा, वीएल बराबर वीपीएच होगा और आपकी लाइन करंट बराबर होती है रूट थ्री आईपीएच के। अब बेटा चलते हैं, इतना डाटा अगर आपको याद है, अब ले चलता हूं आपको स्टार डेल्टा स्टार्टर पर। स्टार डेल्टा स्टार्टर में ध्यान रखना कि पहले जो करंट आएगी वो स्टार में आएगी। जी मेरी वाइंडिंग स्टार में ऐसे होती है, आपको यस सर स्टार में ऐसी वाइंडिंग होती है, होती है। आपने क्या किया स्टार को बेटा, ये जो ब्लैक पेन से बना रहा हूं ये लाइन आपने जोड़ दी, ये क्या जोड़ दी, लाइन जोड़ दी। ये कह रहा है यहां दो लाइनों के बीच की वोल्टेज लाइन वोल्टेज होती है और यहां पर जो आपकी वोल्टेज होती है वो होती है फेज वोल्टेज। क्या होती है, फेज वोल्टेज। वो कह रहे हैं कि यहां पर आपकी वोल्टेज कितनी है, इस शोर पर वोल्टेज कितनी है, तो आपको कि सर फेज वोल्टेज आती है, फेज वोल्टेज आती है।
तो फेज वोल्टेज आपको निकालनी है, रूट तीन को कहां भेजोगे? आप कहोगे सर इधर भेजूंगा मैं, तो वी एल बटा, विजुअलाइज हो रहा है क्या? नहीं हो रहा ना। चलो बेटा इधर देखिए, आपको पता है कि वी एल बराबर क्या होता है, रूट थ्री वीपीएच होता है। और आप जानते हो कि सर हमारी यहां पर फेज वोल्टेज आती है, इस फेज पे फेज वोल्टेज होगी, तो फेज वोल्टेज निकालो बेटा, फेज वोल्टेज निकालो, रूट कहां भेज दोगे इसके नीचे, तो वी एल बटा रूट थ्री होगा कि नहीं होगा फेज वोल्टेज? तो आपको यस सर, मतलब यहां पर अगर वी एल वोल्टेज मिल रहा है तो यहां पर बेटा कितना मिलेगा, वी एल बटा रूट थ्री कम वोल्टेज मिलेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वी एल बटा रूट थ्री। ओके, आया समझ में या नहीं आया? जल्दी से बताओ बेटा एक बार, यस या नो। तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, क्या हो जाएगा आपका? देख लो बेटा, वीएल बटा रूट थ्री। वीएल क्या होता है, लाइन वोल्टेज होती है, वीपीएच क्या होता है, फेज वोल्टेज होती है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हो गया सारे बच्चों का। ओके देखें बेटा 80 नंबर क्वेश्चन आपका अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से क्वेश्चन देखें और आंसर निकालें बेटा। निम्नलिखित में से स्लिप रिंग मोटर की उपयोगिता नहीं पाई जाती। मतलब यार आपकी जो स्लिप रिंग induction motor है उसका यूज कहां नहीं करते, आपको यह बताना है। स्लिप रिंग induction motor का यूज नहीं कहां नहीं करते, आपको यह बताना है। जिसको पता है स्लिप रिंग induction motor की की विशेषता की, तो वो इसका आंसर दे सकता है। चलो मैं बताऊंगा इसको अच्छे डिटेल से खोल के देखेंगे क्वेश्चन को। पहले मैं कमेंट देखता हूं कितने कमेंट आए हुए हैं। कुलदीप प्रजापत ओके आ गया। डीके सिंह यस सर बिल्कुल। आशीष गहलोत सी बिल्कुल बिल्कुल बेटा, शेयर जरूर करते रहें। बहुत यार क्या बात है, वेरिएशन चलता रहता है वाचिंग में तो ना। देखें बेटा करें स्टार्ट कि मोटर जो होती है आपकी स्लिप रिंग induction motor जो होती है उसमें सुने बेटा, अब three phase induction slip ring induction motor को बेटा मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। अच्छी मोटर है और three phase slip ring induction motor को पूरी को समझा देता हूं। देखो आप फिर बता दोगे इसका क्या यूज होता है। मैंने लिखा बेटा यहां पर slip ring induction motor, slip ring induction motor. अब देखो सारी चीजें खोल के बता देंगे बेटा। स्लिप रिंग induction motor है, रोटर पर वाइंडिंग की जाएगी। पहली बात तो याद रखना, रोटर पर वाइंडिंग की जाती है, रोटर पर वाइंडिंग करेंगे। दूसरी बात, स्लिप रिंग यूज करते हैं, और स्लिप रिंग जो बनी होती है किस, अरे किसकी बनी होती है पहले तो ये बताओ किसकी बनी होती है, तांबे की बनी होती है, फास्फोरस ब्रॉन्ज की बनी होती है? जल्दी से कमेंट करना, ठीक है ना। दो ऑप्शन है, तांबा या phosphorus bronze. Slip ring use करते हैं। अब दूसरी बात, स्लिप रिंग से रोटर को एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस जोड़ सकते हैं। ये बातें अगर आपको याद है, एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस जोड़ रहे हो तो Slip ring induction motor का रेजिस्टेंस, स्टार्टिंग रेजिस्टेंस, आरएस मतलब स्टार्टिंग रेजिस्टेंस आप कहोगे ज्यादा होता है, एस का मतलब स्टार्टर मत समझ लेना, स्टार्टिंग, आर का मतलब है ये स्टार्टिंग रेजिस्टेंस, तो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस क्या हो गया, ज्यादा हो गया। तो आप कहोगे सर स्टार्टिंग रेजिस्टेंस ज्यादा हो गया तो कोस फाई Power factor क्या होता है, आर बटा जेड, आर ज्यादा है तो स्टार्टिंग Power factor भी ज्यादा हो गया, Power factor ज्यादा हो गया तो टॉर्क होता है, टॉर्क प्रोपोर्शनल होता है Power factor के, फाई ये भी ज्यादा है तो टॉर्क भी ज्यादा है, टॉर्क ज्यादा है, स्टार्टिंग टॉर्क आपका ज्यादा आ रहा है, अभी स्टार्टिंग टॉर्क क्या आ रहा है, स्लिप रिंग का ज्यादा आ रहा है, तो स्टार्टिंग टॉर्क ज्यादा आ रहा है। एक तो इसको क्या कर सकते हैं, लोड पर स्टार्ट कर सकते हैं, लोड पर स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग टॉर्क ज्यादा है मतलब क्रेन में यूज कर सकते हैं, और कहां यूज कर सकते हैं, ट्रेन में यूज कर सकते हैं, और कहां यूज कर सकते हैं जहां आपको स्टार्टिंग टॉर्क क्या चाहिए, ज्यादा चाहिए, क्रेन में, लिफ्ट में, कहां पर, जहां पर स्टार्टिंग टॉर्क आपको ज्यादा चाहिए वहां पर इस मोटर का यूज कर सकते हैं। अब ज्यादा स्टार्टिंग टॉर्क कहां कहां चाहिए, ऑप्शन में ढूंढ लो और आंसर कर दो बेटा इसका। बिल्कुल ब्रांस, फास्फोरस ब्रॉन्ज, अच्छा बिल्कुल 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 बेटा, स्लिप रिंग किसकी बनी होती है, फास्फोरस ब्रॉन्ज की बनी होती है, ठीक है ना, याद रखना <clears throat> बिल्कुल सही है, स्लिप रिंग फास्फोरस ब्रॉन्ज की बनी होती है, और मैंने क्वेश्चन भी करवाया था आपको, ठीक है ना, पर हाथ से क्या निकल रहा था आपका, कॉपर निकल रहा था जो गलत था। चलें आगे, नेक्स्ट देखते हैं। हो गया बेटा, तो बेटा जहां कहां पर यूज करना, जहां स्टार्टिंग टॉर्क आपको ज्यादा चाहिए, और जहां स्टार्टिंग टॉर्क ज्यादा नहीं चाहिए उसमें यूज नहीं करते, तो यहां पर ऑप्शन में बेटा आप चेक कर लोगे, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये बेटा आपकी क्या होगी, Slip ring induction motor होगी, इतनी चीजें दिखा बताई जाती है आपको, और इतनी ही पूछता है एग्जाम में, ठीक है ना, और इतनी चीजें ही हैं। उसके बाद तो बेटा ये मोटर अच्छी नहीं है, वैसे एक ही फायदा है इसका कि इसको लोड पर स्टार्ट कर सकते हो, स्टार्टिंग रेजिस्टेंस ज्यादा होता है, और दोनों का अगर कंपैरिजन करें स्क्वायल केज और स्लिप रिंग का, तो स्क्वायल केज बेटर है, वैसे एक ही दिक्कत है उसमें स्टार्टिंग टॉर्क कम होता है, ओके, इसलिए अपन double cage squirrel cage induction motor पढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका आ रहा है 84 नंबर क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, क्या पूछ रहा है, चार ध्रुव मतलब फोर पोल induction motor आपकी, पोल कितने आपके, फोर पोल है, ओके, 3 phase induction motor है, सप्लाई कितनी है आपकी, 50 हर्ट्ज, सप्लाई कितनी है, 50 हर्ट्ज, ओके, और कितने आरपीएम पे घूम रही बेटा, जो आपको स्पीड दे देना, अगर आपको कभी भी स्पीड दे देना मोटर की है ना क्वेश्चन में, तो वो रोटर की स्पीड होती है, न कि आपके Synchronous speed होती है। रोटर की स्पीड दे रखी है 1440 आरपीएम, ओके, विकर्षण ज्ञात कीजिए, मतलब स्लिप, विकर्षण बोलते हैं बेटा स्लिप को जी, स्लिप निकालनी है जी। स्लिप का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप कहोगे सर स्लिप का फॉर्मूला आप तो याद हो गया होगा बेटा, स्टेटर स्पीड या synchronous speed minus rotor speed upon आपकी Synchronous speed इंटू आपका सौ। आपको क्या करना होगा, एनआर की वैल्यू दे रखी है पर एनएस की वैल्यू नहीं दे रखी है, तो एनएस की वैल्यू निकालो, Synchronous speed निकालो। सारे बच्चे जानते हैं क्या होता है, 120 एफ अपॉन पी। दो स्टेप का क्वेश्चन है बेटा, 120 इंटू एफ कितना है 50 बटा चार। और याद रखना बेटा यार, ये तो याद हो गया होगा, जब मोटर चार पोल की होती है और 50 हर्ट्ज की होती है तो हमेशा आपका 1500 आरपीएम आता है। कितना आता है 15, तो एनएस कितना गया आपको 1500 आरपीएम आ गया। तो स्लिप में बेटा वैल्यू पुट करो, 1500 माइनस 1440 अपॉन 1500 इंटू आपका 100। तो स्लिप कितनी आई बेटा आपकी, तो 1500 में से 1440 कितने बच गया 60 बटा 1500 इंटू आपका 100, दो जीरो से दो जीरो काट दी, पंद्रह एक पंद्रह, पंद्रह चौके साठ। स्लिप की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 4%। राइट आंसर क्या हो गया आपका 4%। ओके, यस या नो, समझ में आया बिल्कुल। Okay Ashish Gehlot 4%, okay Ashish Gehlot 60, okay Dinesh Kumar 60 है 60। अच्छा अच्छा, क्या पूछा है, विकर्षण गति ज्ञात कीजिए। ओ बेटा विकर्षण गति निकालनी है, स्लिप नहीं निकालनी। स्लिप निकालनी बहुत अच्छी बात है, आपको विकर्षण गति निकालनी है, अंतर निकालना है। तो आपका ये 1500 आरपीएम आ रहा है और रोटर स्पीड कितनी आ रही है आपको 1440। बेटा दोनों को माइनस करो, कितनी आ गई 60 आरपीएम। राइट आंसर आपका 60 आरपीएम। देखा नहीं था बेटा मैंने, उसको स्लिप निकालनी है, स्लिप 4% हो जाएगी, विकर्षण गति निकालनी है तो 60 आरपीएम हो जाएगी। ओके, दोनों को माइनस करना था। चलो अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आगे देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें बेटा, आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन 82 नंबर क्वेश्चन देखिए बेटा, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन आपका। पिंजरा रूपी मतलब स्क्वायल केज induction motor प्रेरण मोटर की तुलना में Slip ring motor का स्टार्टिंग शक्ति गुणांक अभी अभी आपको बताया, अभी अभी आपको बताया। देखो एक तरफ तो लिखो स्लिप रिंग, एक तरफ लिखो स्क्वायल केज, डिफरेंस देख लो दोनों में, डिफरेंस देख लो बेटा दोनों में, पता चल जाएगा। इसका जो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस है, मैं स्टार्टिंग रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूं बेटा, आर का मतलब स्टार्टिंग है, ठीक है ना। स्लिप रिंग का स्टार्टिंग रेजिस्टेंस ज्यादा होता है कोस फाई भी क्या होगा आपका, ज्यादा होगा। क्यों? कोस फाई की वैल्यू क्या होती है, आर बटा जेड। जब आर ज्यादा है, आपका आर ज्यादा है तो कोस फाई ज्यादा होगा नहीं होगा, और इससे बेटा आपका टॉर्क भी क्या होगा, ज्यादा होगा, स्टार्टिंग टॉर्क में ज्यादा है। इसमें क्या दिक्कत है, आपकी चालक की छड़ें रखी जाती है स्क्वायल केज में, उनको भी स्लिप, उनको भी एंड रिंग से क्या कर दी जाती है, शॉर्ट कर दी जाती है। एंड रिंग से क्या कर दी, शॉर्ट कर दी, तो शॉर्ट सर्किट चालक बन गया, तो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस कम होता है, तो कोस फाई कम हो गया, तो टॉर्क भी कम हो गया। यस या नो? तो इसने तो बेटा इतना ही पूछा गया था कि हमारा Power factor क्या होगा। तो स्क्वायल केज का power factor, starting power factor कम होता है, स्लिप रिंग का स्टार्टिंग Power factor ज्यादा होता है। पहली बात, स्टार्टिंग की बात करें, एक नंबर। दो नंबर डिफरेंस सुनना बड़ा इंपॉर्टेंट है। दो नंबर डिफरेंस सुनो, इसमें अपन को यह पता चला स्टार्टिंग टॉर्क ज्यादा होता है किसका, स्लिप रिंग का। स्क्वायल केज का स्टार्टिंग टॉर्क टी एस एस लिख देना बेटा, ये एस एस का मतलब स्टार्टिंग है, बाद में कंफ्यूजन नहीं होगी। ये एस एस का मतलब है स्टार्टिंग, स्टार्टिंग स्टार्टिंग की बात हो रही है। ये स्टार्टिंग टॉर्क इसका ज्यादा है, उसका स्टार्टिंग टॉर्क कम है, पर मोटर रन कंडीशन में है, मोटर रन कंडीशन में है, तो टी आर इसका कम होता है। अब सुनो, टी आर इसका क्या होता है, कम होता है, मतलब टी आर मतलब टॉर्क, ठीक है ना। इसकी स्पीड की बात करूं, स्पीड भी कम होती है इसकी बेटा, स्पीड भी हाई होती है, और इसका स्पीड और इसका जो रनिंग टॉर्क है ये भी बेटा इसका ज्यादा मिलता है स्टार्टिंग के टाइम, सॉरी रनिंग के टाइम। स्टार्टिंग के टाइम तो कम मिलता है, पर रनिंग के टाइम ज्यादा मिलता है इसका, ठीक है ना। ये बातें याद रखना बड़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये बातें याद जरूर रखना बेटा, रनिंग के टाइम है ना ये मोटर काम की नहीं है आपकी, स्लिप रिंग स्क्वायल केज काम की है। स्क्वायल केज में एक ही दिक्कत है, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है, रनिंग में तो बहुत बेटर चीजें दे रही है। छोटी मोटर है, संरचना भी बड़ी इसकी अच्छी होती है, सस्ती मिलती है, पावर लॉस कम है और मेंटेनेंस कम है, बहुत चीजें फायदे इसमें, इसमें नुकसान ही नुकसान है, बस इसमें एक ही फायदा है स्टार्टिंग टॉर्क वाला, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <coughs> कर दिया आंसर होगा बेटा, ठीक है ना। स्टार्टिंग Power factor पूछा था, बता दिया था आपको। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, देखें बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर ऐसे ए बी सी डी लिखने की तो जरूरत नहीं है ना मेरे को, आप पहचान लेते हो बेटा, समझ जाते हो तो बेटा आंसर कर लेते हो। चलो 83 नंबर क्वेश्चन देखो बेटा, जब प्रेरण मोटर का रोटर सामान्य गति से प्राप्त कर लेता है तब उसे उत्पन्न आवृत्ति। जब आपका रोटर है, स्टार्टिंग फ्रीक्वेंसी, रोटर की जो स्टार्टिंग फ्रीक्वेंसी सप्लाई फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है, आपको पता है क्यों? सुनो, आपको पता है कि रोटर फ्रीक्वेंसी जो होती है वो होती है स्लिप इनटू फ्रीक्वेंसी, यस या नो। स्टार्टिंग के टाइम जो स्लिप होती है इसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है वन, और आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा गया स्लिप की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, एक होती है। स्टार्टिंग के टाइम स्लिप कितनी होती है, एक। तो रोटर फ्रीक्वेंसी किसके बराबर आ गई आपकी, सप्लाई फ्रीक्वेंसी के। जैसे जैसे मोटर स्पीड बढ़ती है तो आपकी स्लिप क्या करने लग जाती है, कम होने लग जाती है, तो रोटर फ्रीक्वेंसी भी आपकी कम होने लग जाती है। क्यों? ये स्लिप आपकी कम होगी तो रोटर फ्रीक्वेंसी कम होगी कि नहीं होगी? आपको यस सर होगी, बिल्कुल होगी बेटा, ठीक है ना। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 82 का बी। चलो बेटा इसके ऑप्शन देखते हैं। समान रहती है, कम हो जाती है, बढ़ जाती है, एन अनिश्चित रहती है। बिल्कुल बेटा कम हो जाती है, ठीक है ना। स्टार्टिंग में स्लिप की वैल्यू वन है तब तो होती है रोटर फ्रीक्वेंसी सप्लाई फ्रीक्वेंसी के बराबर। जब आपकी रनिंग कंडीशन आती है, जब मोटर चलने लग जाती है तो स्लिप की वैल्यू कम होने लग जाती है ना। तो स्लिप की वैल्यू कम हो गई, तो स्लिप की वैल्यू कम हो गई तो बेटा स्लिप की वैल्यू, इसकी वैल्यू कम करोगे तो बेटा रोटर फ्रीक्वेंसी कम होगी कि नहीं होगी? आपको यस सर होगी, तो कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बिल्कुल राइट आंसर है बेटा, बी आपका राइट आंसर है, ठीक है ना। चलते हैं आगे के क्वेश्चन की ओर बात करें। 84 नंबर क्वेश्चन देखें, किसी polyphase squirrel cage induction motor motor बढ़े हुए प्रारंभिक बल आघूर्ण को प्राप्त किया जाता है। पॉलीफेज कौन सी है? ये स्क्वायल केज है। स्क्वायल केज मोटर को अगर आपको स्टार्टिंग टॉर्क बढ़ाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? अभी अभी बताया, शायद डबल केज का ये क्वेश्चन है ना। आवर्ती को बढ़ाना होगा, ड्रॉप पावर क्या लिखा है, ड्रॉप बार रोटर का प्रयोग करें, ओके, ध्रुव की संख्या को बढ़ाएं या डबल केज रोटर का प्रयोग करें। तो बताओ क्या होगा? आपको रेजिस्टेंस बढ़ाना है स्क्वायल केज का, तो बढ़ाने का कोई ऑप्शन ही नहीं होता। पहली बात सुनना, स्क्वायल केज रोटर का रेजिस्टेंस बढ़ाना इम्पॉसिबल है। आपको ऐसा रोटर तैयार करना पड़ेगा जिसमें आपके दो केज हो। कितने केज हो? दो केज, इनर केज और आउटर केज। आउटर केज में ऐसी वाइंडिंग करो जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है। किसकी करते हैं? पित्तल की करते हैं, पतले वायर से करते हैं, ज्यादा टर्न रखते हैं। तो आपको double cage squirrel cage induction motor की जरूरत पड़ने वाली है, तो आपको double cage squirrel cage induction motor बनानी पड़ेगी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बेटा डी, राइट आंसर होगा आपका डी। क्यों? दो केज चाहिए आपको अगर रोटर रेजिस्टेंस बढ़ाना है तो, ठीक है ना। और आपको अच्छी तरह से बता भी दिया double cage squirrel cage induction motor को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आगे देखें 84 नंबर क्वेश्चन देखिए बेटा, सॉरी 86 नंबर है, स्टॉप। अच्छा ठीक है, टेक्निकल बोल रही है, टीम बोल रही है, बिल्कुल स्टॉप हो गया। अभी अपना पास एक 73 नंबर क्वेश्चन था। अच्छा ओके 85 क्वेश्चन है, ओके कोई दिक्कत नहीं है। चलो बेटा 85 क्वेश्चन आपके लिए है, आप इसका कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मेरे को जरूर जवाब दोगे। आप पहले तो बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अभी अपन 73 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है ना। ये क्वेश्चन अपन कल देखेंगे। देखो क्वेश्चन क्या है पहले बता दूं, गति नियंत्रण के लिए ध्रुव परिवर्तन विधि अपनाई जा सकती है। आपको ध्यान रखना है कि जो 3 phase induction motor को जो कंट्रोल करने की विधियां हैं वो छह विधि है। कितनी विधि है? छह विधि है। ओके, छह विधि को बेटा मैं कल डिस्कस करूंगा, पहले आप इसका आंसर देना, मैं अच्छी तरह से बताऊंगा वो छह विधि कौन कौन सी है, ठीक है ना। पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, ओके ठीक है, ओके ऑप्शन आ गया है, ओके सर ठीक है, आप जवाब दोगे बेटा, मेरे को ऑफलाइन जवाब आ जाना चाहिए। जैसे कल 73 वाले क्वेश्चन का कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलो टेक्निकल टीम से रिक्वेस्ट है कि 73 नंबर क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लिया आपने सारे बच्चों ने, ओके ले लिया बेटा। तो चलते हैं आप 73 पे। देखिए बेटा 73 नंबर क्वेश्चन, कल का एक 73 नंबर क्वेश्चन बाकी रह गया था। यदि एक 3 फेज प्रेरण मोटर का एक फेज खुल जाए तो क्या होगा? एक फेज आपका खुल जाए तो यह क्वेश्चन आपके लिए था, आपने इसका आंसर क्या दिया, या आज बच्चे जो नए जुड़े हैं वो इसका आंसर क्या करेंगे अगर आपकी चलती हुई मोटर का एक फेज खुल जाए तो क्या होगा? जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं क्या होगा। 85 का C, Kuldeep Prajapat okay, Mahendra Saini C okay, okay 85 के आंसर आने लगे। आप तो 73 का बताओ, एक फेज खुल गया, मोटर चल रही है, मोटर चल रही है, आपका एक फेज खुल गया तो क्या होगा? शिवराज कुमार 73 का 3 number sir, okay Mahendra Saini sir 3 number, motor चलेगी लेकिन लोड नहीं उठाएगी। क्यों नहीं उठाएगी लोड? बेटा देखो एक फेज खुल गया, एक फेज खुल गया तो बेटा अपन मानते हैं कि मोटर जो आपका 100 किलोवाट लोड उठा रही थी बाद में वो 58 किलोवाट लोड उठाएगी, ठीक है ना। तो क्या हो जाता है आपका, जो आपकी पावर डेवलप होनी थी वो आपकी 58% ही डेवलप हो पाती है, मतलब मोटर क्या नहीं उठा सकती आपका, लोड नहीं उठा सकती है। ओके, तो राइट आंसर इसका बिल्कुल सही है बेटा, सी ऑप्शन था। अभी तो आंसर आ रहे हैं, ऑफलाइन में किसी का आंसर नहीं आया था, तो बेटा ऑफलाइन में जवाब दिया करो यार, ठीक है ना। जैसे 85 नंबर का है तो उसका आंसर आप सारे दोगे। अरे पहले मेरे को ये कमेंट और करोगे कि आपका 3 phase induction motor को कंट्रोल करने की कौन सी विधियां हैं और स्लिप रिंग कंट्रोल करने की कौन सी विधि है। ओके बिल्कुल बिल्कुल दिनेश कुमार सी, ओके प्रेम ठाकुर बिल्कुल सी। बेटा आपको अगर इस जो ये अपन ने आज क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, 15 क्वेश्चन हुए अप्रोक्सीमेट सारे, हाँ सर बिल्कुल 50 क्वेश्चन है आपके। तो इन 15 क्वेश्चन की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो बेटा हमारे TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर ले, उसमें आपको ये अभी तुरंत पीडीएफ मिल जाएगी। ओके, और आप एक बार जरूर लगा के देखें बेटा इन क्वेश्चनों को, आपके प्रॉपर होने चाहिए। और ज़्यादा से ज़्यादा बेटा बिल्कुल शेयर जरूर किया करो क्लास को, जिससे और भी अच्छा फील होता रहे। और बेटा जो बच्चे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन का बटन दबा लो बेटा, जिससे हमारा कोई नोटिफिकेशन डालते हैं तो आपके पास तुरंत मिल जाए। ओके, तो मिलते हैं बेटा कल इसी टाइम 8 बजे, तब तक के लिए बाय बाय।